Welcome friends, आज मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूं gk जीएस सेट वन। दोस्तों यह सेट काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है क्योंकि मैं जो भी क्वेश्चन इस वीडियो में लेके आया हूं काफ़ी महत्वपूर्ण है और ये एग्जाम में काफ़ी बार पूछे गए हैं। तो चलिए मैं इस वीडियो को शुरू करता हूं। आज का हमारा पहला प्रश्न है, किस सिख गुरु ने खालसा की शुरुआत की थी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। किस सिख गुरु ने खालसा की शुरुआत की थी? वे तो वे सिख गुरु जी थे गुरु गोविंद सिंह जी। गुरु गोविंद सिंह के द्वारा खालसा पंथ की शुरुआत की गई थी। और यह कब किया गया था? तो यह किया गया था सोलह सौ निन्यानवे में, ये भी आपको याद रखना है। और गुरु गोविंद सिंह जी यह कितने नंबर के गुरु थे? ये काफ़ी बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। तो यह सिखों के दसवें गुरु थे और प्रथम गुरु का नाम था गुरु नानक देव जी, ये आपको याद रखना है। तो चलिए अब हम अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन दो नंबर बोल सकते हैं आप, क्या है? तो किस अनुच्छेद के अंतर्गत भारत के राष्ट्रपति द्वारा छप्पन, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जाता है तीन सौ बावन, तीन सौ साठ और तीन सौ छप्पन के बारे में। तो इन तीनों को याद करने के लिए मैं एक ट्रिक दे देता हूँ। वह ट्रिक क्या है? आर आर बी, ये आपको याद रखना है। आर आर बी, आर पहला नंबर में आ रहा है यानी तीन सौ बावन, ठीक। तो तीन सौ बावन राष्ट्रपति द्वारा आपातकाल लगाया जाता है और उसके बाद क्या आएगा? तीन सौ छप्पन। तो इसमें जो राज्य में राष्ट्रपति द्वारा संवैधानिक आपात लगा लगाया जाता है और बी से बी वित्तीय आपात, ठीक, ये आपको याद रखना है। आर आर बी तीनों का शॉर्ट फॉर्म में लेके आया हूँ, ये हमारा स्पेशल ट्रिक था। अब चलते हैं हम अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है, सूर्य से आने वाली किरणों से मुख्यतः कौन सा कर्क रोग होता है? तो कौन सा कर्क रोग होता है? तो दोस्तों वह होता है त्वचा का कर्क रोग, यानी ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अब चलते हैं हम अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है, जमे हुए भोजन की खोज किसने की थी? दोस्तों काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, जमे हुए भोजन की खोज किसने की थी? तो यह खोज किया गया था क्लारेस वर्ट्सवे द्वारा। क्या? क्लारेस वर्ट्सवे द्वारा जमे हुए भोजन की खोज की गई थी। और जमे हुए भोजन को वसा भी कहते हैं, ये आपको याद रखना है। और अल्फ्रेड नोबेल द्वारा क्या खोजा गया था? तो यह खोजा गया था इनके द्वारा डायनामाइट, ये आपको याद रखना है। अब चलते हैं हम अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है, रेड डाटा बुक में निम्नलिखित में से कौन सा डाटा पाया जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। रेड डाटा बुक में निम्नलिखित में से कौन सा डाटा?
का सही उत्तर हो जाएगा। और यह सूची कब से जारी की गई है? तो यह सूची जारी की गई है उन्नीस सौ उनहत्तर से, ये भी आपको याद रखना है। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है, एक रेडियोधर्मी वस्तु की अर्ध आयु छः मास है। क्या है? छः मास है। वस्तु का तीन चौथाई हिस्सा कब क्षय होगा? दोस्तों वस्तु की तीन चौथाई हिस्सा के बारे में पूछा जा रहा है, तो यह कब क्षय होगा? तो यह क्षय होगा बारह माह में, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है, निम्न में से किस देश में अमेजन नदी बहती है? अमेजन नदी की बात कही जा रही है, वह कौन सा देश में बहा जा बहती है? तो अमेजन नदी बहती है ब्राज़ील में, यानी ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। और यहाँ पे बात करें हम, ब्राज़ील नदी जो है वह विश्व की सबसे चौड़ी नदी है, ये भी आपको याद रखना है। और नदियों का देश किसे कहा जाता है, ये आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे, नदियों का देश किसे कहा जाता है। अब चलते हैं हम अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है, प्रकाश की तरंगों का छिद्र या अवरोध के कारण से मुड़ने की घटना क्या कहलाती है? तो यह मुड़ने की प्रश्न है, समान संतुलन सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? तो समान संतुलन सिद्धांत जो है ये प्रतिपादित किए थे लियोन बालरस ने, यानी ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। और यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी जो है एडम स्मिथ, इन्हें अर्थशास्त्र का पिता भी कहा जाता है, ये आपको याद रखना है। अब चलते हैं हम अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है, अधिकार पृच्छा शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या है? यहाँ अधिकार पृच्छा शब्द का शाब्दिक अर्थ के बारे में बोला जा रहा है, तो इसका क्या अर्थ है? तो इसका अधिकार अर्थ है किसी अधिकार से, यानी ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अब चलते हैं हम अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है, लद्दाख में पाया जाने वाला यूरेनियम किस संसाधन का एक उदाहरण है? तो लद्दाख में पाया जाने वाला यूरेनियम जो है यह साभ्य संसाधन का उदाहरण है, यानी ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। और भारत में सर्वाधिक यूरेनियम कहाँ पाया जाता है? तो यह आंध्र प्रदेश में पाया जाता है, ये आपको याद रखना है। और भारत के झारखंड राज्य में जादूगोड़ा की खान यूरेनियम उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है, ये भी आपको याद रखना है। और विश्व में यूरेनियम सबसे ज़्यादा ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है, ये भी आपको याद रखना है। अब चलते हैं।
सरदार वल्लभ भाई पटेल डैश के अग्रणी थे, किसके अग्रणी थे ये आपको बताना है। तो सरदार वल्लभ भाई पटेल जो हैं यह बारदोली सत्याग्रह के अग्रणी थे, यानी ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। और बारदोली सत्याग्रह कब हुआ था ये काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जाता है, तो यह 1928 में गुजरात में हुआ था, ये भी आपको याद रखना है। और भूदान आंदोलन के जो प्रवर्तक थे वे थे आचार्य विनोबा भावे, ये भी आपको याद रखना है। ठीक, अब चलते हैं हम अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है, विश्व के प्रथम सुपर कंप्यूटर का क्या नाम है? तो विश्व के प्रथम सुपर कंप्यूटर का नाम है के के वन एस, यानी ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अब भारत का प्रथम सुपर कंप्यूटर का क्या नाम था? तो यह था परम, ये भी आपको याद रखना है। अब चलते हैं हम अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है, अलबरूनी द्वारा अरबी में लिखित किताब जिसमें उपमहाद्वीपों का लेखा जोखा मिलता है का क्या नाम है? तो वह उस पुस्तक का नाम क्या है? तो उस पुस्तक का नाम है किताब उल हिंद, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अब चलते हैं, यदि किसी सरल रेखा में अनुदेश गति करने वाली वस्तु की चाल स्थिर रहती है तो उस वस्तु की चाल को क्या कहा जाता है? तो उस वस्तु की चाल को कहा जाता है एक समान चाल, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अब चलते हैं हम अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है, बल की प्रबलता प्रायः किसके द्वारा मापी जाती है? तो यहाँ बल की प्रबलता के बारे में बोला जाता है, तो यह प्रायः मापी जाती है परिमाण के द्वारा, यानी ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अब चलते हैं हम अगले प्रश्न की ओर। अब यहाँ पे जो बल है यह है एक सदिश राशि, ये भी आपको याद रखना है। और बल का एसआई मात्रक क्या होता है? तो न्यूटन होता है। अब चलते हैं हम अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस वर्ष में क्रिकेट की एशिया खेलों में वापसी की तैयारी की गई है? तो एशिया खेलों में क्रिकेट की वापसी की तैयारी किस वर्ष की गई है? तो यह किया जा रहा है वर्ष 2022 में, यानी ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। और यह कहाँ पर होगा? तो चीन के हांगझू में होगा, ये भी आपको याद रखना है। एशिया खेल का आयोजन चीन के हांगझू में 2022 में होगा। और 2026 के एशिया खेलों का आयोजन कहाँ होगा? तो यह जापान में होगा, ये भी आपको याद रखना है। अब चलते हैं हम अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी गैस ग्रीन हाउस गैस नहीं है?
नंबर सी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों सी ओ टू यानी कार्बन डाइऑक्साइड को जीवाश्म ईंधन भी कहा जाता है, ये आपको याद रखना है। अब चलते हैं हम अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस माध्यम में ध्वनि किसी विशेष तापमान पर सबसे तेज यात्रा करती है? तो वह कौन सा तापमान पर सबसे तेज यात्रा करती है? तो वह है लोहा में, यानी ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। और ध्वनि डेसिबल में मापा जाता है, ये भी आपको याद रखना है। और ध्वनि की तीव्रता आयाम पर निर्भर नहीं करती है, ये भी आपको याद रखना है। अब हम चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है, रेटिना का वह क्षेत्र जहां दृष्टि सर्वाधिक होती है क्या कहलाती है? तो रेटिना का वह क्षेत्र क्या कहलाती है? तो वह क्षेत्र कहलाती है गर्तिका यानी पित्त बिंदु, यानी ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। नेत्र कैमरा की तरह कार्य करता है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक। और नेत्रदान में क्या दान किया जाता है? तो कार्निया। तो दोस्तों यहीं पे हमारा यह वीडियो समाप्त होता है। उम्मीद है कि आपको ये क्वेश्चन अच्छे लगेंगे और आपने सारे प्रश्नों का आंसर भी किया होगा। तो अब हम मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।